हेलो नमस्कार दोस्तों, आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं वो neetu singh volume 01 का टॉपिक है और ये बुक मैं आपको करा रहा हूँ, वर्ब टॉपिक मैंने पूरा पढ़ाया है, आप जाकर प्लेलिस्ट में वीडियो देखिए। दोस्तों आज का जो ये वीडियो होगा ये पूरा, पूरा का पूरा जो वीडियो होगा दोस्तों ये टेंस पे आधारित होगा और जो neetu singh volume 01 में टेंस को जैसे पढ़ाया गया है हम उस तरह से डिस्कस करेंगे, आपको बढ़िया से समझाने की कोशिश करेंगे और इसमें हम अपना कोई भी बातचीत नहीं करेंगे, केवल और केवल टेंस को टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो volume 01 में दिया है ताकि आप अच्छे से समझ सकें। दोस्तों सबसे पहले इसमें बताया गया है कि जो टेंस होता है किसी काम को, कार्य को करने का समय एवं अवस्था को बताता है। यानी कि टेंस क्या कहता है कि कोई कार्य कब होगा उसके समय को बताता है और किस स्थिति में होगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, टेंस बोलते हैं। ठीक है, अगर हम इसको अंग्रेजी में बोले, ठीक है, तो दोस्तों इसको हम लोग बोल सकते हैं टाइम और अवस्था को बोल सकते हैं दोस्तों हम लोग एक्शन। ठीक है, किसी काम को करना। यहाँ पर volume 01 में ये बताया जा रहा है इसमें टेंस क्या होता है कि टाइम और एक्शन का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, और कहा जा रहा है कि इसमें दरअसल समय चक्र के संबंध में वर्ब के बदलते रूप को टेंस कहते हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जो समय चक्र होता है इस समय चक्र का जो भी संबंध होता है, ओके, और इस समय चक्र में जो वर्ब बदलता है इस वर्ब के जो चेंजिंग रूप होता है उसी को टेंस कहते हैं। ठीक है, इतना बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों टेंस किसको कहते हैं, जब आप टाइम और एक्शन दोनों को कंबाइन कर देते हो तो आपको क्या मिलता है, टेंस। ठीक है, और इसी के रूल पे हम लोग काम भी करते हैं दोस्तों। ठीक है, फर्दर दोस्तों बताया गया है कि टेंस को मुख्य रूप से हम तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। इस तरह से डायग्राम दिया गया है और इसमें आपको बताया गया है कि भाई इसका तीन भाग हो सकता है। एक दोस्तों आपका प्रेजेंट, ठीक है, और दूसरा दोस्तों पास्ट, और तीसरा दोस्तों आपका होगा फ्यूचर। ठीक है, और दोस्तों उसके बाद फर्दर बताया गया है कि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर इन तीनों का भी सब डिवीजन है। कितने डिवीजन है दोस्तों, सब डिवीजन। सब डिवीजन यानी कि इनका भी फिर भाग में बांटा गया है। वो सब डिवीजन दोस्तों चार हैं। सबसे पहला है इंडिफिनिट, ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपका है कंटिन्यूअस, उसके बाद दोस्तों आपका है तीसरा परफेक्ट, और चौथा इसमें बताया गया है वो दोस्तों आपका है परफेक्ट कंटिन्यूअस। ठीक है, ओके, आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आ, मतलब इसमें जो कंफ्यूजिंग पेयरों को जोड़कर हम लोग काफ़ी सारे चेंजेस करते हैं। ठीक है, और इसमें कहा जा रहा है कि लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं किस बात को लेकर, जो कंफ्यूजिंग पेयर उनको नजर आता है कि ये दोनों एक ही चीज़ है। ठीक है, ओके, तो दोस्तों बताया जा रहा है कि सिंपल प्रेजेंट टेंस जो है, सिंपल प्रेजेंट टेंस ये कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं किसके साथ, कंटिन्यूअस टेंस के साथ। यानी कि लोग इसको लेकर काफ़ी सोचते हैं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस एक ही जैसा होता है, या इसको लेकर कंफ्यूजन उनमें आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपका, इसके अलावा दोस्तों दूसरा कई बार प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस जो है यानी कंटिन्यूअस टेंस जो है कई बार आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के साथ कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग लेकर। ठीक है, और तीसरा दोस्तों कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इसको लेकर हम सिंपल पास्ट के साथ कंफ्यूज हो जाते हैं। और चौथा दोस्तों सिंपल पास्ट को जो है हम लोग पास्ट परफेक्ट को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्तों। ये सारा चीज़ बताया जा रहा है कि कंफ्यूजिंग पेयर ये है, प्लीज़ आप लोग कंफ्यूज ना हो। ये सिंपल प्रेजेंट टेंस अलग है, कंटिन्यूस टेंस अलग है, उसके बाद कंटिन्यूस अलग है, परफेक्ट कंटिन्यूस अलग है, उसके बाद प्रेजेंट परफेक्ट अलग है, सिंपल पास्ट अलग है। इसके अलावा दोस्तों सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट में जमीन और आसमान का फर्क है, इसमें कहीं से कोई भी दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसमें दो चीजें बताया गया। अब शुरुआत किया गया है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को लेकर, ठीक है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में मैंने आपको क्या बोला कि मैं इसमें अपने तरफ से कुछ भी नहीं जोड़ूंगा, इस किताब में जैसे एक्सप्लेन किया गया उसी तरह से मैं आपको बताऊंगा। अब इन्होंने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जो है दोस्तों इसका यूज बताया और इसका कार्य को बताया है, ठीक है, कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का क्या कार्य होता है और इसको कहाँ कहाँ पर हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों एक बात मैं आपको बताता हूँ, अभी केवल इसका हम लोग यूज देख रहे हैं, ठीक है, इसका उपयोग देखेंगे कहाँ पर होता है, किस श्रेणी में रखा जाता है। दूसरा जो पहलू होगा इसमें दोस्तों हम लोग देखेंगे कि इसका स्ट्रक्चर क्या होता है और कैसे ये फंक्शन करता है। तो आप दिल थाम कर बैठिए, जैसे इस किताब में एक्सप्लेन किया गया है उसी तरह से हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले इसमें बताया गया है कि जो रूटीन एक्शन होता है हम लोगों का, रूटीन एक्शन, ठीक है, उसमें हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, रूटीन एक्शन में कौन कौन आता है और किस प्रकार से यूज करते हैं दोस्तों वो समझिएगा, ठीक है। रूटीन एक्शन में जो आपका दोस्तों नियमित कार्य है, यानी कि जो काम आप डेली करते हैं उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज करेंगे। नियमित कार्य उसको हम लोग किसमें यूज करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में। जैसे मान लीजिए आई कम हेयर डेली हम बोलते हैं, मैं यहाँ पर नित्य दिन आता हूँ, ये मेरा रेगुलर का एक्शन है, रेगुलर कार्य है, ये मेरा रूटीन भी एक तरह का आई कम हेयर डेली, ठीक है। इसमें हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट लगाएंगे। जैसे I read newspaper daily, मैं नित्य दिन अखबार पढ़ता हूँ, ठीक है, ओके। इसके बाद दोस्तों जो और मतलब इरेगुलर एक्शन है, जैसे अनियमित कार्य, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि अर्थक्वेक, अर्थक्वेक क्या है कि दोस्तों जापान में आना है, इसीलिए इसको कहते हैं अर्थक्वेक, ठीक है। अर्थक्वेक्स कम इन जापान, ठीक है, अर्थक्वेक्स क्या होते हैं जापान में रेगुलरली फ्रीक्वेंटली आते रहते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर इसमें भी हमने क्या यूज किया है दोस्तों, हमने इरेगुलर एक्शन जो है उसमें भी इसका हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज किया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान से देखिएगा, जो आपका तीसरा सी नंबर पॉइंट इसमें डिस्कस किया गया है, ठीक है, जो हम लोगों का हैबिट होता है, हैबिट्स होते हैं, जो आदत होते हैं, आदत यानी जो नित्य दिन हम काम करते हैं वो हैबिट हमारा हो जाता है एक प्रकार का, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी इंसान का हैबिट हो जाता है स्मोक करना, ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर ऐसा हम बोलते हैं ही स्मोक, उसका क्या है, एक हैबिट है। जैसे मान लीजिए आपका सुबह में चाय का चुस्की लेना एक हैबिट है, है कि नहीं, ओके। और दोस्तों जो यूनिवर्सल ट्रूथ होता है, यूनिवर्सल ट्रूथ कहे तो, यूनिवर्सल ट्रूथ कहे तो जो सार्वभौमिक सत्य होता है जिसको कभी झुटलाया नहीं जा सकता, उसको भी हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज करते हैं, ठीक है। जैसे the sun, the sun rises in the east and sets the west, ठीक है, राइजेस इन द ईस्ट, ठीक है। इसके अलावा the earth revolves around the sun, ठीक है, ये सारे के सारे यूनिवर्सल ट्रूथ हैं, ये सार्वभौमिक सत्य है, इसको कभी भी झुटलाया नहीं जा सकता है, ठीक है। <coughs> दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा, और दूसरा पॉइंट इसमें हमने देखा कि हमने क्या देखा कि जो भी रेगुलर एक्शन है, जो भी हमारा क्या है, जो भी हमारा रेगुलर एक्शन है, उसमें हमने क्या किया, यानी रूटीन एक्शन जो है उसमें हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को यूज किया। याद रखिएगा कई बार इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, ओके। अब बात ही की जा रही है दोस्तों कि भाई साहब जो न्यूज़पेपर है, जो न्यूज़पेपर है, दूसरा पॉइंट बात की जा रही है जो न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर के हेडलाइंस में, न्यूज़पेपर के हेडलाइंस में, न्यूज़पेपर की जो हेडलाइंस रहते हैं उसमें अक्सर दोस्तों किसका यूज किया जाता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज किया जाता है। जैसे पीएम, पीएम साइंस डील, यानी कि पीएम ने डील कब ही साइन किया, लेकिन जो पेपर में आएगा वो आज के खबर में छप रहा है, इसलिए उसको दोस्तों हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट में बोलते हैं कि पीएम डील साइन करते हैं, इसलिए इसका प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होता है। तो ध्यान रखिएगा जो न्यूज़पेपर होता है उसका जो हेडलाइंस होता है उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज किया जाता है, ठीक है। आप जब न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे भी, ठीक है। दोस्तों आ, इसमें अगला जो है, इसके बाद स्पोर्ट्स जो है, स्पोर्ट्स उसमें जो कमेंट्री होता है और वो आंखों दिखे कमेंट्री जो होता है, यानी आंखों के सामने जो चल रहा है, यानी कमेंटेटर जो बैठे हुए, अगर वो कमेंट्री कर रहे हैं तो उस स्थिति में दोस्तों क्या होता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज होता है। जैसे उदाहरण के तौर पे Sachin strike the ball and off it goes across the boundary line, ठीक है, ओके। ये समझ में जो भी, जो भी कमेंट्री आपके आंखों देखा हो रहा है, ठीक है, यानी कि जहां पर कमेंटेटर बैठे हुए हैं, कमेंटेटर बैठकर फील्ड में सारा का सारा मुआयना कर रहे हैं, ठीक है, मुआयना कर रहे हैं, तो फील्ड के बारे में बता रहे हैं कि भाई सचिन ने हिट करा बॉल, एक वन, वन बाउंस के बाद फोर चला गया, आंखों के सामने हो रहा है, तो कमेंट्री जब आंखों के सामने हो रहा है तो उसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज किया जाता है, ठीक है, ओके। दोस्तों इसके अलावा इस पे काफ़ी क्वेश्चन बन जाते हैं। तीसरा जो है, ठीक है, वो ध्यान से समझिएगा, जो निकट भविष्य में किसी प्लान्ड कार्य को व्यक्त करने के लिए सिंपल प्रेजेंट टेंस का प्रयोग किया जाता है। जो आप फ्यूचर प्लान्ड एक्शन है, यानी जो फ्यूचर प्लान, यानी कि अब वो निकट है, आप वो करने जा रहे हैं। जैसे मान लीजिए मैं अगले सप्ताह पटना जाऊंगा, वो फिक्स है, मतलब पूरी तरह से फिक्स है, कोई नहीं काट सकता है। तो जो फ्यूचर प्लान है, निकट भविष्य का जो काम है, उसमें दोस्तों हम लोग दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं, ठीक है, फ्यूचर में लगता है उसके बावजूद भी, ठीक है, ओके। जैसे कि मान लीजिए, जैसे the prime minister, the prime minister, the prime minister comes here, comes here tomorrow, ठीक है, ये फ्यूचर प्लान है, लेकिन दोस्तों ये निश्चित है, इसलिए इसमें हमने क्या यूज किया कि दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज किया। एक और एग्जांपल ले सकते हैं, the prime minister leaves for China next week, ठीक है, ये भी आपका क्या है, भविष्य की बात है, लेकिन ये प्लान्ड है, इसलिए इसको हम लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज करते हैं, ठीक है, क्योंकि उसका गहरा इंपैक्ट अभी दिखता है, ओके।
अगर दोस्तों अगला बात इसमें कहा जा रहा है, ठीक है, कि जहाँ किसी एक्शन का महत्व हो और उसे उसे होता हुआ दर्शा दर्शाया जाए तब सिंपल प्रेजेंट टेंस का प्रयोग हो जाता है, ठीक है। यानी कोई एक्शन है उसका बहुत जोर महत्व है, ठीक है, और वो अगर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो हो रहा है अब, ठीक है, तो उस स्थिति में हम लोग किसका यूज करते हैं आ, दोस्तों प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का। उसमें कुछ आपके एडवर्ब्स मदद कर देंगे। एडवर्ब्स कौन है ध्यान दीजिएगा, मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे अगर आपका ऑफ है, ठीक है, उसके बाद दोस्तों हेयर है, देयर है, ठीक है, इसके अलावा दोस्तों इन और आउट, इन सबों ये सारे के सारे एडवर्ब है, ठीक है। और ये अगर मान लीजिए इससे कोई वाक्य का शुरुआत शुरुआत हो, एडवर्ब से शुरू हो, तो वाक्य में प्रयुक्त सब्जेक्ट एक्टिव वॉइस में हो या ऑब्जेक्ट पैसिव वॉइस के पहले वर्ब हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग होता है। यानी कि इसमें अगर ऑफ से शुरू हुआ, अगर वाक्य अगर एक्टिव वॉइस में भी है तो आने वाला वर्ब आपका हेल्पिंग वर्ब होगा, ठीक है, ओके। जैसे देखिए ऑफ गोज द प्लेन, ठीक है, यहाँ पर देखिए कि क्या हुआ कि यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग हुआ, ठीक है। इस तरह से दोस्तों इसमें हम लोग क्या देखते हैं, जब कोई एक्शन का महत्व हो और उसे होता हुआ दर्शाया जाता है तो उसमें हम लोग सिंपल प्रेजेंट टेंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये आपका दोस्तों क्या था, प्रेजेंट टेंस के बारे में इंफॉर्मेशन था, ठीक है, ओके। किसके बारे में दोस्तों, तो चलिए दोस्तों हम कई सारे एग्जाम्पल्स देख लेंगे, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए मैंने ये बोल दिया here comes our chief guest, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप गौर से देखिएगा कि यहाँ एक्शन का महत्व है, हमारे चीफ गेस्ट का आने का यहाँ महत्व है, और इस काम को सिंपल प्रेजेंट टेंस में हम लोग दिखाएंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है चीफ गेस्ट का आना दोस्तों बना रहता है, ठीक है, ओके। इस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज कर लेते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। इससे पहले भी मैंने आपको इस इस चीज़ को लेकर एक्सप्लेन किया था, आई होप ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। ये सारा का सारा चीज़ दोस्तों जो आपका था बेस्ड ऑन क्या था, ये सारा का सारा बेस्ड ऑन था आपके प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जो यूज था। अब दोस्तों हम इसका फार्मूला देखते हैं, जो कि इसमें एक्सप्लेन किया गया कि फार्मूला क्या हो सकता है, ठीक है। दोस्तों देखिए इसके जो फार्मूले में होते हैं आपको पता है कि कोई भी अगर टेंस है तो उसमें चार तरह के सेंटेंसेस बनेंगे। एक तो अफर्मेटिव बनेंगे या असर्टिव बनेंगे, दूसरा निगेटिव, उसके बाद इंट्रोगेटिव और एक इंट्रोगेटिव निगेटिव, ठीक है। आई होप ये आप समझ पा रहे होंगे। जैसे मान लीजिए जैसे मान लीजिए कि अगर हम पॉजिटिव सेंटेंस की बात करें या हम असर्टिव सेंटेंस की बात करें, ठीक है, तो जो प्रेजेंट इंडेफिनिट का जो असर्टिव सेंटेंस होता है उसका जो स्ट्रक्चर होता है आपको पता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पहला रूप या उसका एस या ई एस फॉर्म, क्या दोस्तों एस या ई एस फॉर्म, ओके। और उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या लेते हैं, ऑब्जेक्ट को लेते हैं, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों प्लस क्या ऑब्जेक्ट, है ना। जैसे देखिए अब इसमें भी समझना है आपको कि सब्जेक्ट में, अच्छा वर्ब का पहला रूप इन सेंस और या पांचवा रूप क्या, इसका मतलब हुआ कि देखिए गौर से समझिएगा, आप इसको भी बड़ा डिटेल में समझ सकते हैं। अगर आई और वी रहे, ठीक है, और दोस्तों यू रहे, ठीक है, इसके साथ हमेशा दोस्तों, ठीक है, आ, इसके साथ हमेशा हम लोग दोस्तों क्या करते हैं, प्लुरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, प्लुरल वर्ब, ठीक है। और दोस्तों अगर मान लीजिए उधर नहीं लिखा रहा है, ठीक है, अगर दोस्तों ही, सी या इट अगर कोई नाम रहे, ठीक है, इसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं दोस्तों, सिंगुलर वर्ब का। ये चीज़ें आपको समझ में आ रहा है। चलिए आपको हम एग्जाम्पल से समझाते हैं। जैसे मैं अगर लिखूं आई इट, तो यहाँ पर मैं खाता हूँ, यहाँ पर इट क्या है दोस्तों, ये आपका प्लुरल वर्ब है, लेकिन आई के साथ यूज हुआ तो एक्सेप्शन है, आपको बात ये पता है, ठीक है। याद रखिएगा वर्ब में जब एस या ई एस नहीं लगा रहता है तो वो आपका सिंगुलर का काम करता है। क्या करता है दोस्तों, सिंगुलर का। माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, मैंने गलत बोल दिया, सॉरी। जब उसमें एस या ई एस नहीं लगा रहता है तो वो दोस्तों किसका काम करता है, प्लुरल का काम करता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों जब हम एस या ई एस लगा लेते हैं तो वो बन जाता है सिंगुलर वर्ब, ठीक है। और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में एक नियम है, क्या नियम है कि अगर हमारा सब्जेक्ट भाई साहब क्या हो, सिंगुलर होगा, अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हम लोग वर्ब भी इसके साथ सिंगुलर ही लगाएंगे, ठीक है, इसमें प्लुरल वर्ब का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमारा सेंटेंस ही देख लीजिए, सी it's a mango, ठीक है, यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, वह एक आम खाती है, ठीक है। तो यहाँ पर सी थर्ड पर्सन क्या है, सिंगुलर है, TPS third person singular है, और वर्ब भी हमने क्या लगा दिया यहाँ पर, सिंगुलर, ठीक है। और यहीं पर दूसरा एग्जाम्पल देखिए, आई ईट अ मैंगो, यहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो हमारा वर्ब क्या है दोस्तों, हमारा वर्ब यहाँ पर प्लुरल है। याद रखिएगा कि आई, वी, दे और यू, मैंने नहीं लिखा था शायद, आई, वी, दे और यू, इन सबों के साथ यहाँ पर यू के बाद दे भी लिख लीजिए, इन सबों के साथ प्लुरल वर्ब लगेगा। इसके अलावा जो नाउन है अगर वो भी प्लुरल रहेगा तो उसके साथ प्लुरल वर्ब लगेगा। इस चीज़ को मैं डिटेलिंग अभी कर दे रहा हूँ, एक्सप्लेन यहाँ पर कर दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे अगर नाउन भी प्लुरल, जैसे बॉयज, बॉयज इट, ठीक है, तो यहाँ पर बॉयज हो गया, मोर देन माने एक से ज़्यादा लड़का हो गया, तो यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा क्या हुआ, सब्जेक्ट बन गया हमारा प्लुरल नाउन, ठीक है। तो वर्ब भी हमको क्या लगाना पड़ेगा, वर्ब भी हमको यहाँ पर प्लुरल लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का नियम है। ये आपका असर्टिव सेंटेंस का था, है ना, याद रखिएगा इस चीज़ को। आगे धीरे धीरे करके हम लोग सब चीज़ों को समझेंगे, क्या कैसे यूज होता है, कैसे नहीं यूज होता है, ठीक है, सारा चीज़ हम लोग देख लेंगे, ओके। इसमें जितना एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, उसको भी हम लोग देखेंगे।
अगला दोस्तों जो बात करते हैं हम लोग निगेटिव सेंटेंस के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। पहले बेसिक समझिए, ठीक है। देखिए आपको मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि जब डू जब कभी उपयोग होगा सेंटेंस में, ठीक है, खास करके डू, तो डू जब प्रयोग होगा इसे हम लोग प्लुरल वर्ब ट्रीट करेंगे। जब इसको वर्ब के रूप में देखते हैं तो प्लुरल है, अगर डज लगेगा इसे हम लोग सिंगुलर वर्ब ट्रीट करेंगे। क्या ट्रीट करेंगे दोस्तों? सिंगुलर वर्ब, क्योंकि मैंने पीछे ही बोल दिया था अगर वर्ब में एस या ई एस हम लगा देते हैं तो वो सिंगुलर बन जाता है। गेटिंग माय पॉइंट, मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव स्ट्रक्चर होता है, इस निगेटिव स्ट्रक्चर में हम लोग क्या देखते हैं कि सब्जेक्ट प्लस डू या डज हम लोग लेते हैं, और प्लस नॉट प्लस वर्ब का प्रथम रूप लेते हैं, पहला रूप, और प्लस ऑब्जेक्ट। याद रखिएगा डू डज के बाद नॉट लगाने के बाद वर्ब का पहला रूप होगा, कभी भी प्लुरल फॉर्म नहीं होगा, सॉरी सिंगुलर फॉर्म नहीं होगा। यहाँ पर जो आएगा प्लुरल फॉर्म ही वर्ब रहेगा और उसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा। काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने लिख रहा हूँ जो volume 01 में आपके दिए हुए हैं, ठीक है। थोड़ा मैं उससे आगे जाकर भी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आप चीज़ों को भली भांति समझ सकें, ठीक है। जैसे मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, ठीक है, जैसे एक सेंटेंस में लिखता हूँ, ठीक है, I, I do not, I do not like her, ठीक है, मैं उसे पसंद नहीं करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, या she, she does not like me, ठीक है, ठीक है, she does not like me, ठीक है। एक अगला एग्जाम्पल देख लीजिए, वायलेंस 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 वायलेंस, <laughs> ठीक है। अच्छा, violence love me, violence loves me, ठीक है। एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ, ठीक है, ये क्यों मैंने लिखा, ये शायद के जी एफ का डायलॉग मुझे याद नहीं, ठीक है, लेकिन मैंने लिख दिया। देखो यहाँ पर जो है आप गौर से देखोगे सी थर्ड पर्सन सिंगुलर है, ठीक है, इसलिए वर्ब भी यहाँ पर आ गया सिंगुलर, ठीक है। याद रखना जो भी आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं, याद रखिएगा इस बात को, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को ना हम लोग, अ, जो है इसको हम लोग सिंगुलर ट्रीट करते हैं grammar में, ठीक है। जैसे मान लीजिए लव, ठीक है, जैसे हेट, ठीक है, इस सबको हम लोग सिंगुलर ट्रीट करते हैं, ठीक है। और इसको ऑब्वियस है हम लोग अगर नाउन के रूप में ट्रीट करेंगे ना, नाउन के रूप में अगर ट्रीट करेंगे तो दोस्तों क्या होगा कि इसको हम लोग जो है सिंगुलर मानकर ट्रीट करेंगे, ठीक है, ओके। इस हिसाब से हम लोग वहाँ पर वर्ब भी सिंगुलर लगाएँगे, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा कि कभी भी, कभी भी हम लोग जो है डू डज के बाद वर्ब का पहला रूप लेते हैं, ठीक है, एस या ई एस फॉर्म नहीं लेते, ठीक है। जैसे मैं आपको नहीं जानता, आई डोंट नो यू, ठीक है, वह मुझे जानती है, सी, वह मुझे नहीं जानती, she does not know me, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए, अ, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम, अ, पहले एक और आगे बात कर लेते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस को लेकर, ठीक है। अगर दोस्तों हम लोग क्वेश्चन पूछना शुरू करते हैं तो उसको हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, ठीक है, ये बात आपको पता है, ठीक है। और हमेशा हमेशा इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम लोग दो तरह से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। एक तो भैया, एक तो भैया कि हम लोग डब्ल्यू एच से स्टार्ट करें और एक वर्ब से स्टार्ट करें। अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की मैं बात करूं, अगर मैं वर्ब से स्टार्ट करूंगा तो या तो डू होगा, नहीं तो दोस्तों डज होगा, है ना। और डब्ल्यू एच में तो आपको पता है, अगर दोस्तों डू या डज से स्टार्ट होगा तो उसका कुछ स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनेगा, डू या डज प्लस उसके बाद इसके जस्ट बाद दोस्तों हम लोग सब्जेक्ट लेते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर दोस्तों ये निगेटिव सेंटेंस है तो नॉट लगाएँगे और नॉट के बाद वर्ब का पहला रूप और उसके बाद ऑब्जेक्ट लेकर क्वेश्चन मार्क दे देंगे, ठीक है। ये आपका हो गया क्या, किस चीज़ का, जब नॉट हो सेंटेंस में, ठीक है। हम एग्जाम्पल भी एक लेंगे, लेकिन दोस्तों अगर वो डब्ल्यू एस से स्टार्ट हो तो कुछ नहीं करना, बस इसके पहले डू डज के पहले डब्ल्यू एच लगा देना। एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने ये लिख दिया, ठीक है, जैसे मैंने ये लिख दिया what what he knows about you, about you, ठीक है। दोस्तों ये सेंटेंस गलत है, क्यों है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि इसका हिंदी होता है कि वह तुम्हारे बारे में क्या जानती है, तो वह तुम्हारे बारे में अगर क्या जानती है तो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का, और इसका स्ट्रक्चर बनेगा वाट यानी W H question plus do या डज। तो वाट तो सही था यहाँ पर, इसके जस्ट ही, ही के पहले डज लगना चाहिए, what does he, और इसके बाद ये नो गलत है, नोज गलत है, यहाँ पर नो लगेगा, what does he know about you, वो तुम्हारे बारे में क्या जानती है, ठीक है, ओके, वो तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती है, ठीक है। <laughs> समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, भूलने नहीं है, ठीक है। इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, what do you, what do you know about me, तुम मेरे बारे में क्या जानते हो, ठीक है। अगर आप इसको ऐसे लिख देंगे what you know about me तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपका अर्थ वही निकल रहा है कि तुम मेरे बारे में क्या जानते हो, लेकिन दोस्तों हम लोग ग्रामेटिकली हो जाएँगे गलत, ठीक है, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंट्रोगेटिव सेंटेंस था, ठीक है। इस तरह के काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हम लोग देखते हैं, ठीक है, और इस पर काफ़ी जुड़े हुए सवाल भी आते हैं जो हम लोग सॉल्व करने में जाते हैं तो हिचकिचा जाते हैं। जैसे देखिए, लेकिन दोस्तों जब क्वेश्चन दो बार पूछा जाता है तो उस स्थिति में सेकेंड वाला में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, यूज कर लेते हैं। किस चीज़ को हम लोग सेकेंड वाले में यूज कर लेते हैं, क्या चीज़ का, तो असर्टिव सेंटेंस, ठीक है। वहाँ पर वाट जो है निगेटिव मतलब इंट्रोगेटिव सेंस नहीं देता है, माने क्वेश्चन डायरेक्ट होता है, एक इनडायरेक्ट क्वेश्चन होता है। अच्छा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन और इनडायरेक्ट क्वेश्चन को लेकर मैंने ना एक वीडियो बनाया, word order, word order and slang, ठीक है। ये आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो दिया गया है, आप वहाँ पर जाकर देखिए और आपको ये सेंटेंस तब अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। जैसे मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, I don't know, ठीक है, okay, I don't know what he knows, what he knows about you. देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है, यहाँ पर ये गलत नहीं होगा, यहाँ डज नहीं लगेगा, अगर लगा देते तो आप गलत हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वर्ड ऑर्डर और स्लैंग का कंसेप्ट जमता है, जिसमें क्वेश्चन को डायरेक्ट पूछा जाता है और एक क्वेश्चन पूछने का इनडायरेक्ट तरीका है, यानी एक प्रत्यक्ष रूप से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक अप्रत्यक्ष रूप से पूछा जाता है, उसी के नियम पर यह बना है और ये सेंटेंस सही है, ठीक है। दोस्तों आप इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप वहां जाकर देख लीजिए। Thank you very much for watching this video. इस वीडियो में हमने प्रेजेंट को, को कवर करा है, ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम लोग पास्ट को कवर करेंगे। इस तरह से neetu singh volume 01 का जो भी पार्ट आपका होगा धीरे धीरे मैं आपको पढ़ा दूंगा। उसके बाद कॉमन एरर को भी हम आपको बनाना सिखाएंगे, जो यार अलग अलग परीक्षाओं में कॉमन एरर आया है। Thank you very much for watching this video.